चीनी निर्यात से जुड़ी बड़ी खबर केंदर सरकार ने निर्यात को मिलो रिफाइंडरियों के लिए चीनी के निर्यात मान दंड में धिल दी है जिने कच्ची चीनी शिपिंग के लिए पर्मिट दिये गे हो उन्हें रिफाइंड चीनी फेजने का विकल्प दिया गया है केंदर सरकार के इस फैसले से कुछ रिफाइंडरियों को मदद मिल सकती है जो पहले से ही कच्चे से परिश्कृत किस्म को संसाधित कर चुकी है और सो लाग टन कैप से परे निर्यात परमिट में छूट पर भ्रम की स्थिती में है 17 अगस को जारी एक अधिसूचना में खाद्या मंच्रालिया ने कहा कि ये सपस्ट किया जाता है कि सीमा शुल्क अधिकारी रिफाइनरी चीनी मिल निर्यातक द्वारा रिफाइन चीनी के निर्यात की अनुमति दे सकते हैं ऐसी रिफाइनरी या चीनी मिले जिनोंने चीनी मिल से कच्ची चीनी निर्माता के नाम पर उलेखित मात्रा के भीतर कच्ची चीनी की खरीद की है। उन्हें समंदित अनुबंद और चलान के उत्पादन पर परिश्कृत चीनी का निर्याद करने की अनुमती है। मंत्रा लेके 5 अगस्त के आदेश ने 78 चीनी मिलो को 31 अक्तूबर तक सीधे या निर्यात को के माध्यम से 4,30,563 टन कच्ची चीनी निर्यात करने की अनुमती दी थी हलाकि ताजा अदेश में कहा गया है कि कच्ची चीनी या तो सीधे निर्यात की जाती है या रिफाइनरी द्वारा ऐसी कच्ची चीनी के प्रिश्कृत चीनी के रूप में निर्यात किया जाता है Bureau Report Market Times TV